आज मुझे फिर से एक वेबसाइट के बारे में पता चला है जिस पर की हम चेक करेंगे कि फ्रॉड हो रहा है की नहीं यह जो वेबसाइट है इसका नाम है टाउन मैट इसको हम सिंपली गूगल में सर्च कर देंगे और यहाँ पर यह वेबसाइट ओपन हो जाएगा इस वेबसाइट को हम उपन कर लेंगे यहाँ पर वाचेस बें सेल हो रहे हैं साथ में पावर बैंक भी सेल हो रहा है और यह आइफोन 6 128GB वाला वेरियंट 45,000 में सेल हो रहा है और आइफोन 6 64GB वेरियंट सेल हो रहा है 9,000 में यह वेबसाइट फ्रॉड है कि नहीं इसको चेक करने के दो तरीके हैं जो मैं आपको वन बाइवन बताऊंगा सबसे पहले आपको यह लिंक कॉपी कर लेना है और आपको आजाना है डोमेन एज चेकर पे वहाँ पर आपको डुपली चेकर दिखाई देगा आप डुपली चेकर पर क्लिक करेंगे फिर वो लिंक को यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और चेक डोमेन एज पर क्लिक करेंगे अब हम यहां से एक product purchase करेंगे, जिससे कि हमें इस website के बारे में और पता चले, यहां से हम iPhone 8 का 64GB variant purchase करेंगे, जो कि at least 17,000 में तो sell नहीं होगा कहीं भी, इसे हम add to basket कर देंगे, add to basket करने के बाद यह हमारे basket में add हो जाएगा, your basket is currently empty, जैसे कि आपने देखा मैंने इसको अपने basket में add किया था, फिर भी यह मेरे basket में नहीं है, यहां आप देख सकते हैं, your basket is currently empty, दोस्तों ऐसी जो fraud करनी वाली websites जो होती है ना, उनमें ऐसे चोटे मोटे glitch होते ही है, जैसे कि यहां पर कोई basket में product ही नहीं है, और यहां पर आने के बाद यहां पर checkout दिखा रहा है, और दू fraud है, और कोई website अपने website पर किसी और website का add दे, इसका मतलब यह भी नहीं है कि वो fraud है, यह सिर्फ एक तरीका है analyze करने का कि यह fraud हो सकती है कि नहीं, अब हम यहां basket पर checkout पर click करेंगे, checkout पर click करने के बाद यहां पर कोई भी account create करने का option नहीं आ रहा है, हम simply यहां पर ऐसे लिए name type कर देंगे, state select कर लेंगे हम United Kingdom, फिर street address, apartment, town, city type कर देंगे, और country भी type कर देंगे, यहां पर मैंने country select किया United Kingdom, फिर भी यहां पर एक country का option आ रहा है, अब कौन से country में भी कोई country होती है, वो मुझे नहीं बता, फिर हम post को type कर देंगे 101010, और दोस्तों यहां पर ऐसे ही number accept कि जा रहे है, यहां पर कोई limitation नहीं है, कि आपका pin code 6 digit का होता है, या फिर 5 digit का, हम phone number type कर देंगे 987-654-3210, जो हम हमेशा use करते हैं, और email id भी ऐसे ही type कर देंगे, at the.gmail.com, अब हम type करेंगे order के notes, जो की बहुत जरूरी है type करना, यदि आप ऐसे notes type नहीं करेंगे न, तो इन website पर जो हो रहा है न, वो fraud हो रहा है, आपको ऐसा note जरूर से type करना चाहिए, और ऐसे type करना चाहिए, कि उनको समझ आ जाए, और हम last में type करेंगे f.u, समझ जाएंगे वो, कि हमने क्या type किया है, cash on delivery का भी option यहाँ पर है, अब हम place order पर click करेंगे, और यह जो town mat की website है, इसने मेरा order receive कर लिया है, और यहाँ पर order number भी दे दिया गया है, यह product में ने order किया है, UK का country सेलेक्ट करके, अब यह website अपना product इंडिया से UK में अपना product deliver करीगी, यह जो website है, इनने बहुत ही future का सोचा है, यह website का मानना यह है, कि हम सिर्फ इंडिया को क्यों cover करें, अगर हम पूर सही सोचा है, और मैं इसको बताना चाहूंगा, कि आपको यह सब नहीं करना है, और अगर आपने यहाँ से कोई product purchase कर लिया है, तो आप consumer complain कर सकते हैं, इस वीडियो के description में एक link मिल जाएगा, वहाँ से आप पूरा process देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने detail में explain किया है, कि आपको कैसे complaint register करना है, और कैसे उसको track करना है, इस website की एक बहुत अच्छी बात है, कि आपको यहाँ पर पहले payment नहीं करना पड़ता है, जिसकी वज़ा से पैसे आपके जेब से नहीं जाएंगे, जब तक कि आपको product receive नहीं होता है, आपको बताना चाहूंगा, यह website आप तक product भी deliver कर देंगी, जब उनको पता चलेगा कि आप genuinely product को receive करना चाहते हैं, product receive करने के बाद आप नहीं return कर सकते हैं, और नहीं आपको कोई replacement दिया जाएगा, और नहीं आपको कोई refund दिया जाएगा, तो ऐसी सब website से आप कोई भी product purchase मत कीजिए, दोस्तो 17,000 एक बहुत ही बड़ा amount ह होता है, यहाँ पर 17,000 का कोई product purchase करने से अच्छा है, आप 15-16,000 में Amazon या फिर Flipkart से एक बहुत ही अच्छा mobile purchase कर सकते हैं, तो दोस्तो अगर ये वीडियो आपको helpful लगा हो तो ज़रूर से वीडियो को like कर देना, और ऐसे ही interesting वीडियो देखने के लिए और PC related content के लिए हमार चैनल को subscribe कर देना, जो आपके friends से उनको भी इन सब frauds के बारे में पता चले और वो aware हो सके, इसलिए इसी वीडियो को share कर देना, तो मिलते हैं आप से next वीडियो में